Hello everyone, I welcome you all to the IRC chemistry. So हमने इस चैप्टर टू स्टार्ट किया था कैरोथर्स का formation of carbon carbon double bond, और उससे पहले एक वीडियो हमने डाली है on the beta elimination reactions. तो ये जो आप देख रहे होंगे बीटा एलिमिनेशन हमने प्रीवियस क्लास में डिस्कस कर लिया है और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Pyrolytic Syn Elimination रिएक्शन। तो जो बीटा एलिमिनेशन में हमने पढ़ा था उसमें हमने देखा था E one reaction, E two reaction, E one C B, E one C B and Hofmann, Hofmann elimination reaction, elimination reaction. तो ये कुछ रिएक्शन हमने डिस्कस की थी अपनी प्रीवियस क्लास में। तो ये जो सीरीज हमने स्टार्ट की है समरी ऑफ कैरुथर्स, इसकी सेकंड वीडियो है और क्लेडन की जो समरी है, क्लेडन के अप टू 27-28 चैप्टर तक हम पहुंच चुके हैं, तो वो भी आपको चैनल पे मिल जाएंगी। सो चलिए आज का जो टॉपिक है उसको स्टार्ट करते हैं, that is pyrolytic syn elimination reaction. तो बेसिकली जो Pyrolytic Syn Elimination है, ठीक है, ये सिन है, जैसे नाम से पता चल रहा है सिन रिएक्शन यहाँ पर हो रही होगी, ठीक है। तो इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम यहाँ पे पहले लिख लेते हैं क्या होता है, और इसकी इंपॉर्टेंस अगर देखें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो वो काफी ज्यादा है। इस टॉपिक से हर बार क्वेश्चन आ ही जाता है, csir में तो मैं कहता हूं हर बार क्वेश्चन यहाँ से आ ही जाता है, और गेट में भी एक साल छोड़ के अगले साल क्वेश्चंस इसमें दिखते रहते हैं। आप देख सकते हो प्रीवियस ईयर्स उठा करके, अभी मैं डिस्कस करूंगा तो आपको खुद से आइडिया लग जाएगा कि इसकी इंपॉर्टेंस कितनी है कॉम्पिटेटिव एग्जाम में। तो बेसिकली Pyrolytic Syn Elimination है क्या? अब ये एलिमिनेशन है तो इसमें क्या बन रहा होगा, C double bond C formation, because हमारा चैप्टर का नाम ही क्या है, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन का फॉर्मेशन, तो यहाँ सी डबल बॉन्ड सी बनेगा। दूसरा पॉइंट क्या दिखाई दे रहा है इंपॉर्टेंट इसके अंदर, कि ये सिन एलिमिनेशन है, सिन एलिमिनेशन है। अब सिन एलिमिनेशन का मतलब क्या हुआ? सिन एलिमिनेशन का मतलब है कि जो हाइड्रोजन निकल रहा होगा मेरा, एब्स्ट्रैक्ट हो रहा होगा, and leaving group, and leaving group both are, both are syn to each other, ठीक है, एक दूसरे के सिन होंगे वो। तीसरा इसके अंदर हम देखेंगे कि जो Pyrolytic Syn Elimination है वो एक साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट के थ्रू जाती है। इसमें साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट भी हम पढ़ेंगे। साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट के थ्रू ये रिएक्शन हमारी प्रोसीड होती है। कहीं पे six membered cyclic transition state बनती है, कहीं पे five membered cyclic transition state बनती है, तो वो सारी चीजें हम क्वेश्चन के थ्रू समझेंगे यहाँ पर। अब ये क्या है, पायरोलिसिस है। तो बेसिकली पायरोलिसिस क्या होता है, हाई टेम्परेचर पे जब डिकम्पोजिशन होता है कंपाउंड्स का तो उसको पायरोलिसिस बोलते हैं। तो इसीलिए हमने इसको बोला Pyrolytic Syn Elimination. क्यों? क्योंकि टेम्परेचर इस रिएक्शन का काफी हाई होगा। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं हाई टेम्परेचर होता है, तो हाई टेम्परेचर पे हमारी Pyrolytic Syn Elimination होती है। तो यहाँ पर हम किस किस की पायरोलिसिस पढ़ने वाले हैं, बेसिकली कौन कौन से फंक्शनल ग्रुप्स होंगे जिसकी हम पायरोलिसिस यहाँ पर पढ़ेंगे। तो यहाँ पर हम पायरोलिसिस देखेंगे इस लेक्चर में जेंथेट्स की, जेंथेट्स की, कार्बोक्सिलेट एस्टर्स की, carboxylate esters, amine oxides, amine oxides, selenoxides, selenoxides और सल्फॉक्साइड्स। ये काफी इंपॉर्टेंट है जो यहाँ पर मैंने लिखा सेलेनॉक्साइड्स और सल्फॉक्साइड्स, ये काफी इंपॉर्टेंट है। सेलेनॉक्साइड, सल्फॉक्साइड और कार्बोक्सिलेट एस्टर्स एंड जेंथेट्स, इनके ऊपर तो क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। अब जो मैंने लिखा यहाँ पर अमीन ऑक्साइड, ठीक है, तो जो अमीन ऑक्साइड है ये एक नेम रिएक्शन के नाम से हम इसको जानते हैं, that is Cope, Cope elimination reaction, Cope elimination reaction. अब आप पूछोगे कि हम यहाँ पर क्यों पढ़ रहे हैं एलिमिनेशन, ऊपर जब हमने पढ़ी है सभी बीटा एलिमिनेशन रिएक्शंस। तो बेसिकली ये जो आज हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, ये जस्ट जो टॉपिक हमने एलिमिनेशन पढ़ा था उसका कॉन्ट्रास्ट है। बेसिकली इसमें क्या होता है, एंटी होती थी रिएक्शन हमेशा, ठीक है, anti removal of hydrogen and leaving group, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, सिन होता है, ठीक है। तो ये सिन है इसलिए हम इसको यहाँ पे पढ़ रहे हैं, that is Cope elimination reaction, ये भी हम देखेंगे। तो इसको हम क्वेश्चन बाय क्वेश्चन समझते हैं। जो रिएक्शंस हैं मैंने Carruthers से उठाई हैं, आप देख सकते हो अगर आपके पास बुक है तो, अगर नहीं है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे मैं सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाला हूँ। तो बेसिकली फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उसके थ्रू हमें समझ में आएगा कि बेसिकली Pyrolytic Syn Elimination होता कैसे है, Pyrolytic Syn Elimination होता कैसे है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन में हम देखते हैं जेंथेट एलिमिनेशन। जेंथेट, तो बेसिकली हमें समझना पड़ेगा कि ये जेंथेट क्या है। तो बेसिकली ये जो फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है इसी को हमने बोला है जेंथेट। ये क्या है हमारा जेंथेट, और ये क्या है मेरा लीविंग ग्रुप है। और इसके बीटा पोजीशन पे यहाँ पर क्या है, अल्फा है, यहाँ पे क्या है, बीटा पे है। तो इसके बीटा पे जो हाइड्रोजन लगा हुआ है वो इस पूरे ग्रुप, ग्रुप के क्या है, सिन है बेसिकली। तो ये वाला क्या है और ये वाला आपस में सिन है। तो यहाँ पर जब मैं हीट करूंगा इसको तो ये कंपाउंड क्या करेगा मेरा, डिकम्पोज करेगा, और डिकम्पोज करके प्रोडक्ट बनाएगा। तो वही प्रोडक्ट अब हम यहाँ पे देखेंगे कि कैसे बनता है। तो देखिए यहाँ पर मेरे पास क्या है, कार्बन है, इसके ऊपर कोई दो सब्सटीट्यूएंट लगे हुए हैं यहाँ पे, जैसा यहाँ पे क्वेश्चन में देख पा रहे हो, ऑक्सीजन सल, ऑक्सीजन, यहाँ पे carbon, double bond sulphur and यहाँ पर एस आर और यहाँ पे क्या लगा है, हाइड्रोजन। तो ये दोनों क्या है मेरे, ये सिन है, ठीक है। तो बेसिकली ये दोनों कंपाउंड्स मेरे क्या हैं, सिन है। सिक्स मेंबर्ड यहाँ पर ट्रांजिशन स्टेट बन रही है। तो देखो यहाँ पर ट्रांजिशन स्टेट क्या है मेरी, सिक्स मेंबर्ड बन रही है, six membered membered transition state यहाँ पर बनेगी। तो यहाँ पर हुआ क्या, जब मैं इसको हीट करूंगा, जब मैं इसको हीट करूंगा तो यहाँ से हाइड्रोजन इस सल्फर के साथ चला जाएगा, ये बॉन्ड इधर और ये इधर। तो बेसिकली यहाँ पर मेरे पास एल्कीन बना प्लस बाई प्रोडक्ट मेरा बना C double bond O S H and S R. तो एक चीज यहाँ पर मैं और कह सकता हूं कि ये जो रिएक्शन है मेरी, ये क्या है, कॉन्सर्टेड रिएक्शन है, कॉन्सर्टेड रिएक्शन है। देखो तीन एरो मैंने एक ही रिएक्टेंट में शो कर दिए यहाँ पर, एक ही स्टेप में सारा हो गया। तो ये कॉन्सर्टेड, कॉन्सर्टेड रिएक्शन है, ठीक है। तो ये पॉइंट भी तुम ऐड कर सकते हो अबाउट दिस रिएक्शन। अगला क्या है, नेक्स्ट सिलेन ऑक्साइड देखते हैं। ये हमारा क्या था, जेंथेट एलिमिनेशन। इसी तरीके से सिलेन ऑक्साइड, सिलेन ऑक्साइड एलिमिनेशन भी होता है। इसमें क्या है, सिलेनियम का ऑक्साइड होता है, जैसे आप देख पा रहे हो। तो ये क्या है, सिलेन ऑक्साइड, ये हमारा सिलेन ऑक्साइड। तो जब इसको हीट करेंगे तो इसके ऑक्सीजन के साथ जब हमारा हाइड्रोजन सिन हो जाता है तो यहाँ पर एलिमिनेशन होती है, जिसको हम बोलते हैं Syn Elimination. तो बेसिकली ये वाला और ये वाला आपस में क्या है, सिन है। तो इसको भी ऐसे ही देखेंगे, यहाँ से हाइड्रोजन है, यहाँ से सिलेन ऑक्साइड है, ओ माइनस है और ये आर है, यहाँ पे प्लस चार्ज होगा इस पे, ऑक्सीजन फैमिली से ही ये बिलोंग करता है, ठीक है। तो तीन बॉन्ड बना रहा है, तो मैंने जस्ट यहाँ पर एक पॉजिटिव चार्ज शो कर दिया सिलेन ऑक्साइड पे। अब ध्यान देना यहाँ पर जो ट्रांजिशन स्टेट बनेगी यहाँ पर, ये बनेगी one two three four and five. तो बेसिकली यहाँ पर फाइव मेंबर ट्रांजिशन स्टेट बन रही है, यहाँ पर फाइव मेंबर ट्रांजिशन स्टेट बन रही है, फाइव मेंबर ट्रांजिशन स्टेट। तो सिलेन ऑक्साइड और सल्फॉक्साइड में फाइव मेंबर ट्रांजिशन स्टेट ही बनती है। जब मैंने इसको हीट किया, हीट किया तो यहाँ पर मेरा ये इसके साथ चला गया, ये एक मिनट इसको दोबारा देखो, यहाँ से क्या हुआ, यहाँ से ये हाइड्रोजन मेरा चला गया यहाँ पर और ये बॉन्ड क्या गया यहाँ पर, और यहाँ से इस O माइनस ने इसको एब्स्ट्रैक्ट कर लिया इस तरीके से, ठीक है, क्योंकि सिलेन ऑक्साइड पे पॉजिटिव चार्ज था वो गायब हो गया और यहाँ से इसने अटैक कर दिया। तो बेसिकली यहाँ पे क्या बना मेरा, एल्कीन बन गया, ठीक है। तो ये मेरा प्रोडक्ट बन गया। तो इस तरीके से हमें समझना है, plus R S C O H.
तो ये हमारा क्या बन गया, सिलेन ऑक्साइड। अगला हम देखते हैं कार्बोक्सिलेट एस्टर्स। कार्बोक्सिलेट एस्टर्स में क्या होता है, तो जब मैं बात करता हूं कार्बोक्सिलेट एस्टर्स की, कार्बोक्सिलेट एस्टर्स की, तो यहां पर, यहां पर कार्बोक्सिलेट ग्रुप है, ये रहा, कौन सा ग्रुप है ये, कार्बोक्सिलेट, कार्बोक्सिलेट ग्रुप है, ठीक है, एस्टर है एक, और उसके बीटा पे, उसके बीटा पे हाइड्रोजन और डिट्यूरियम मैंने लगाया हुआ है। तो ये मेरा कार्बोक्सिलेट एस्टर हो गया। इसकी भी Syn Elimination होती है। जब मैंने इसको हीट किया 400 डिग्री सेल्सियस पे, तो जो मेरा प्रोडक्ट बनेगा वो एल्कीन बनेगा। अब यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है साफ कि इसके सिन कौन सा हाइड्रोजन है या कौन सा आइसोटोप है, तो यहाँ पर डिट्यूरियम तुम्हें सिन दिखाई देगा। तो यहाँ पर double bond O, methyl, oxygen, carbon, यहाँ से कार्बन, सिंगल बॉन्ड कार्बन, ये मेरा डी है, और यहाँ से हाइड्रोजन है, फिनाइल है, हाइड्रोजन है और फिनाइल है। अब एक चीज यहाँ पर ऑब्जर्व करो, एक, एक सिंपल सी चीज ऑब्जर्व करो। यहाँ पर मैंने यहाँ पर बनाया डिट्यूरियम को इसके सिन, लेकिन सिन तो मेरा हाइड्रोजन भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर फ्री रोटेशन है, यहाँ पे फ्री रोटेशन है। तो फिर यहाँ पर मुझे बताओ कि ये जो डिट्यूरियम है यही क्यों ऑक्सीजन के सिन जाकर के प्रोडक्ट बनाएगा। बेसिकली इस रिएक्शन का जो प्रोडक्ट बनेगा मेरा वो कुछ इस तरीके से बनेगा, यहाँ से इस तरीके से। तो मेरा जो प्रोडक्ट बनेगा वो बन जाएगा trans stilbene, phenyl, phenyl, hydrogen, hydrogen. तो ये क्या बन गया, ट्रांस स्टिल्बिन। तो बेसिकली ऐसा क्यों हुआ, यहाँ पर मेरा हाइड्रोजन अगर जाता तो जो प्रोडक्ट बनता वो सिन स्टिल्बिन बनता। तो बेसिकली मुझे यहाँ पर एक चीज का ध्यान रखना है, दैट इज स्टेरिक क्राउडिंग। तो देखो फिनाइल ग्रुप जो है ये दोनों यहाँ पर एंटी हैं, तो इन दोनों को तुम्हें एंटी रखना है। फिर उसके बाद चाहे तुम हाइड्रोजन रखो सिन या डिट्यूरियम रखो, उससे फर्क नहीं पड़ता है, तुम्हें बस जो फिनाइल ग्रुप है उनको एंटी रखना है। तो बल्कीनेस यहाँ पर ध्यान देना है कि जो दोनों फिनाइल ग्रुप हैं वो एंटी होने चाहिए। तो देखो यहाँ पे यही है, ये वाला फिनाइल ग्रुप और ये वाला फिनाइल ग्रुप क्या है, एंटी है। अब जो नेक्स्ट एग्जांपल देखोगे तो ये कंसेप्ट और क्लियर हो जाएगा, ये कंसेप्ट और क्लियर हो जाएगा। ये देखो यहाँ पर, यहाँ पर मैंने क्या लिया है इस एग्जाम्पल में, देखो इस एग्जाम्पल में अब मैंने हाइड्रोजन को तोड़ करके वहां पे डिट्यूरियम लगा दिया, तो बेसिकली मैंने इनकी पोजीशन चेंज कर दी, लेकिन अब भी मेरे फिनाइल फिनाइल क्या है, एंटी हैं। तो देखो पहले वाले स्टेप, पहले वाले केस में क्या हो रहा था, डिट्यूरियम से एलिमिनेशन हो रही थी, अब यहाँ पर हाइड्रोजन से होगी, ठीक है। तो इस केस में भी ये दोनों क्या हैं, एंटी हैं, ठीक है, एंटी हैं। तो हमें दोनों को एंटी रखना ही रखना है। तो यहाँ पर मेरा मिथाइल है, इसके साथ सी डबल बॉन्ड ओ आ गया है, यहाँ पर ऑक्सीजन, कार्बन, कार्बन, हाइड्रोजन, यहाँ पे ड्यूटेरियम। तो स्टीरियो केमिस्ट्री का ध्यान यहाँ पर रखना पड़ेगा और ये क्वेश्चन बिल्कुल पूछा जा सकता है CSIR में, हाइड्रोजन और गेट में भी, और यहाँ पर फिनाइल। तो ध्यान दो यहाँ पर दोनों क्या हैं, एंटी हैं, दोनों क्या हैं, एक दूसरे के ऑपोजिट हैं, इसलिए यहाँ पर कोई स्टेरिक क्राउडिंग नहीं होगी, इसलिए जो रिएक्शन होगी वो कुछ इस तरीके से जाएगी। तो मेरा जो रिएक्शन बना हीटिंग पे वो ट्रांस स्टिल्बिन बनेगा। यहाँ पर भी ये ड्यूटेरियम आ गया, इधर मेरा हाइड्रोजन आ गया। अब देखो मैं इसकी कॉन्फ़िगरेशन को थोड़ा सा, इसके कंफर्मेशन को चेंज करता हूँ। कॉन्फ़िगरेशन को तो बॉन्ड तोड़ने से चेंज होगा, मैं इसके कंफर्मेशन को चेंज करता हूँ। तो मैंने क्या किया, इस बॉन्ड को रोटेट किया, मैंने इस बॉन्ड को रोटेट किया, इस तरीके से रोटेट किया कि ड्यूटेरियम ने हाइड्रोजन की पोजीशन ले ली, हाइड्रोजन ने फिनाइल की और फिनाइल ने इसकी। ठीक है, तो क्योंकि मैं सिंगल बॉन्ड के अराउंड रोटेशन कर सकता हूँ, बस मैं दिखाना चाहता हूँ कि जब हम सिंगल बॉन्ड के अराउंड रोटेशन करके ड्यूटेरियम को सिन लेकर के जाएंगे इसमें, तो फिनाइल मेरे सेम साइड पे आ जाएंगे। तो ध्यान दो यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ, ये ऑक्सीजन है, यहाँ पर कार्बन, कार्बन। अब मैंने इसको घुमाया इस तरीके से कि ड्यूटेरियम ने मेरी पोजीशन ले ली हाइड्रोजन की, यहाँ पर हाइड्रोजन ने पोजीशन ले ली फिनाइल की, तो यहाँ पे मेरा क्या आ जाएगा H, और फिनाइल ने पोजीशन ले ली ड्यूटेरियम की, ये फिनाइल आ गया। और इस कार्बन पे हमने कुछ चेंज नहीं किया है, तो ये मेरा एज इट इज रहा। अब देखो जब मैंने ड्यूटेरियम को सिन लिया इस ऑक्सीजन के, तो मुझे क्या समझ में आया, मुझे ये समझ में आया कि जो मेरा फिनाइल है ये दोनों एक दूसरे के सिन आ गए, क्योंकि दोनों नीचे की तरफ हैं। ठीक है, दोनों नीचे की तरफ हैं, तो इसलिए ये हमारा प्रोडक्ट नहीं देगा, ये हमारा कोई प्रोडक्ट नहीं देगा। यहां से इस कॉन्फर्मेशन से, इस कॉन्फर्मेशन से कोई प्रोडक्ट नहीं देगा। अगर तुम्हें पेपर में ये कॉन्फर्मेशन दे रखी है तो तुम्हें इसको रोटेट करके पहले इस कॉन्फर्मेशन में लेकर जाना है और फिर ट्रांस स्टेट में बनाना है। तो ये क्या है, काफी इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट। इन दोनों क्वेश्चन को तुम्हें हाईलाइट करके रखना है। तो यहाँ पर ड्यूटेरियम हो चाहे हाइड्रोजन हो, तुम्हें बस स्टेरिक क्राउडिंग का यहाँ पर ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी एस्टर ही दिया हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन में एस्टर दिया हुआ है, तो उसको थोड़ा देखते हैं कैसे करना है। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पे हमारे पास एक ऑक्सीजन है, एक यहाँ पे ऑक्सीजन है, उसके साथ C double bond O M E लगाया हुआ है। तो इसको मैं थोड़ा ओपन करके लिख लेता हूँ, इसको मैं थोड़ा ओपन करके लिखता हूँ। साइक्लोहेक्सीन, यहाँ पर ऑक्सीजन डबल बॉन्ड ओ, इसको थोड़ा डबल बॉन्ड ओ को नीचे की तरफ रखो क्योंकि हमें सिन रखना है और एलिमिनेशन करवानी है। डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पर ओ एम ई। ठीक है, यहाँ पर कोई हाइड्रोजन होगा इसके बीटा पे, क्योंकि अल्फा बीटा बीटा पे ये जो हाइड्रोजन है ये क्या होगा, इसके सिन है। ठीक है, तो यहाँ से दोनों तरफ सेम टाइप का एलिमिनेशन हो जाएगा।
OMe, यहाँ से हाइड्रोजन है, तो यहाँ से अल्फा बीटा, जब मैं इसको हीट करूंगा तो यहाँ से ये वाला मेरा इधर चला जाएगा, ये इधर आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा। सिमिलरली ये इधर चला जाएगा, ये इधर आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा। तो जो मेरा प्रोडक्ट बनेगा वो कुछ इस टाइप का बन जाएगा। तो ये प्रोडक्ट बन गया, ठीक है। काफी सिंपल था, बस तुम्हें ये देखना है मेरा क्या है, कार्बोक्सिलेट एस्टर प्रेजेंट है, हीट कर रखा है, कार्बोक्सिलेट एस्टर है, हीट कर रखा है, तो क्या होगा, पायरोलिसिस होगा, पायरोलिसिस होगा और सिन होता है ये हमेशा। तो देखो इसके अल्फा और बीटा पे, अब यहाँ पे स्टीरियो केमिस्ट्री का कोई केस है नहीं क्योंकि हमें मेंशन करके दिया नहीं हुआ, तो बीटा से जो जो हाइड्रोजन होंगे वो यहाँ पे निकल के और इस प्रोडक्ट को बना लेंगे। अब ये मैंने यहाँ पे सिंपली एरोज दिखा दिए, यहाँ पे मैंने एक्चुअल में कॉन्फर्मेशन उसके बना के शो किए हैं, ठीक है। तो ये था हमारा introduction about pyrolytic syn elimination. तो यहाँ पे इन एग्जांपल्स के थ्रू हम समझ चुके हैं कि होता क्या है Pyrolytic Syn Elimination. तो किन के केस में होता है, जेंथेट्स के केस में, सिलेन ऑक्साइड्स के केस में। सल्फॉक्साइड का यहाँ पे एग्जांपल नहीं लिया, but simply just silane oxide की तरह होगा, आगे एग्जांपल्स आएंगे। फिर उसके बाद हमने देखा कार्बोक्सिलेट एस्टर्स के कुछ अच्छे एग्जांपल्स देखे। यहाँ पे जो यहाँ पर स्टीरियोकेमिकल एस्पेक्ट है इसका तुम्हें खास ध्यान रखना है। ये जो मैंने स्टीरियोकेमिकल एस्पेक्ट यहाँ पे डिस्कस किया है इसका खास ध्यान रखना है। तो चलिए, तो इसको ध्यान में रखना है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन के थ्रू भी हमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट पता चलने वाला है इस रिएक्शन का, Pyrolytic Syn Elimination का। तो देखो ये क्या है, मेरा एस्टर है, एस्टर है, ठीक है। तो यहाँ पर अल्फा बीटा, तो बीटा और बीटा, दो बीटा कार्बन है यहाँ पर, ठीक है। तो दो बीटा कार्बन है, दोनों पे हाइड्रोजन है, दोनों तरफ से एलिमिनेशन हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मेजर प्रोडक्ट नॉर्मली कोई कैसे डिसाइड करेगा कि चलो एल्कीन देख लेते हैं, जो एल्कीन मोर स्टेबल बनेगी वही हमारा मेजर प्रोडक्ट हो जाएगा, क्योंकि हम तो यही पढ़ते हैं एलिमिनेशन में। लेकिन इस रिएक्शन में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। जिसने ये कंसेप्ट लगाया वो यहाँ पे इसको मेजर प्रोडक्ट बनाएगा और आंसर गलत हो जाएगा। तो देखो मेजर तुम्हें दिखाई दे रहा होगा, मेजर प्रोडक्ट हमारा 57 है और वो भी लेस सब्सटीट्यूटेड एंड से। ये दोनों मोर सब्सटीट्यूटेड दोनों हमारे क्या हैं, कम है। तो यहाँ पर एक नोट बना करके लिखो, ठीक है, यहाँ पर एक नोट बना करके लिखो, काफी इंपॉर्टेंट है। तो उसके बाद ये क्वेश्चन करना काफी आसान हो जाएगा। <clears throat> तो यहाँ पर नोट करो कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन इस क्वेश्चन की। तो जब एसाइक्लिक एस्टर्स होते हैं, जब साइक्लिक होते हैं और एसाइक्लिक होते हैं, तो ये क्या है, एग्जाम्पल एसाइक्लिक का है, ठीक है। तो पहले एसाइक्लिक के केस में लिख लो, in acyclic, in acyclic compounds, in acyclic compounds if there is, if there is a conjugation, if there is a conjugation, conjugation या conjugating substituent, conjugating सब्सटीट्यूएंट, अगर कोई कॉन्जुगेटिंग सब्सटीट्यूएंट प्रेजेंट हो बीटा पोजीशन पे, in the beta position, in the beta position, in the beta position, तो उस केस में elimination, elimination take place to given, काफी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, नोट कर लेना इसको, given predominantly, predominantly the conjugated alkene। मतलब कि अगर हमारा एसाइक्लिक के केस में, जब हमें एसाइक्लिक एस्टर्स दिए हों, उसके केस में अगर कॉन्जुगेशन प्रेजेंट है तो जिस साइड कॉन्जुगेशन प्रेजेंट होगी, मतलब एल्कीन बनने पे कॉन्जुगेशन बन रही होगी, उस तरफ से हमारा हाइड्रोजन निकल जाएगा। दूसरा क्या कहता है, अदरवाइज, अदरवाइज, अदरवाइज क्या होगा, otherwise the com, otherwise the composition of, otherwise the composition of product is, product is determined, determined mainly by the number of, mainly by the number of hydrogen atom, hydrogen atom on each beta carbon. तो ये जो इंफॉर्मेशन है that is very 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 important, ठीक है। तो इसको पूरे तरीके से हाईलाइट करके तुम्हें रखना है। तो क्या बोला जा रहा है यहाँ पर, अदरवाइज वाला केस है ये। पहली बात तो यहाँ पर हमारा कोई कॉन्जुगेशन का केस बनेगा नहीं, ठीक है। जो एग्जाम्पल हमारे पास है तो ये अदरवाइज वाले पॉइंट को यहाँ पर हम समझ रहे हैं कि अगर हमारे पास कोई कॉन्जुगेशन नहीं है और एसाइक्लिक एस्टर्स हैं तो उस केस में जो प्रोडक्ट बनेगा वो mainly by the number of hydrogen atom on each beta carbon. तो वो जितने हाइड्रोजन एटम होंगे उसके अकॉर्डिंग डिसाइड किया जाएगा कि कौन सा मेजर प्रोडक्ट है। तो देखो यहाँ पर कितने बीटा हाइड्रोजन हैं, 3 बीटा हाइड्रोजन है, ठीक है। यहाँ पर कितने हैं, 2 बीटा हाइड्रोजन है। तो जितने ज्यादा बीटा हाइड्रोजन होंगे, जहाँ से ज्यादा बीटा हाइड्रोजन होंगे वहीं से मेजर प्रोडक्ट बनेगा। तो देखो यहाँ बीटा हाइड्रोजन ज्यादा है तो बेसिकली यहाँ से मेजर प्रोडक्ट जो बन रहा है मेरा ये बन रहा है, ठीक है। और ये दोनों क्या हैं, माइनर बन रहे हैं। अब इनमें माइनर में भी देखेंगे कि ये 28 है, ये 15 है, कैसे बना, तो ये समझते हैं इसको। अब इसका मैकेनिज्म बना करके देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास एस्टर दिया हुआ है, एस्टर दिया हुआ है कुछ इस तरीके से।
double bond O M E. अब मैं स्टीरियो केमिस्ट्री के हिसाब से इसको अरेंज कर रहा हूं यहाँ पर, मिथाइल, तो ये मेरा तीन हाइड्रोजन वाला है, तीन हाइड्रोजन वाला है, ठीक है। तो ये इसके सिन है। तो यहाँ से जब मैंने इसको हीट किया तो जो मेरा प्रोडक्ट क्या बनेगा वो कुछ इस तरीके से बनेगा। ये देखिए यहाँ पर डबल बॉन्ड और ये मिथाइल, ठीक है। तो देख रहे होगे आप क्वेश्चन में 57% बनेगा, ये हमारा मेजर है, ये 57% मेजर। क्यों? क्योंकि यहाँ पर 3 बीटा हाइड्रोजन है, ठीक है, 3 बीटा हाइड्रोजन है, तो इसके ऊपर तुम्हें फोकस करना है, जहां 3 बीटा हाइड्रोजन है वहां मेजर बनेगा। दूसरी साइड देखो, दूसरी साइड पे क्या है मेरे पास, 2 बीटा हाइड्रोजन वाला केस भी बनेगा, एम ई, यहाँ से एम ई, तो यहाँ पर सिर्फ 2 ही बीटा हाइड्रोजन है, तो यहाँ से जो प्रोडक्ट बनेगा वो कुछ इस तरीके से बनेगा, और उसका जो प्रोडक्ट आएगा मेरा वो एम ई, एम ई। जब स्टीरियो केमिस्ट्री देखेंगे ये दोनों सेम साइड पे होंगे तो सिन बनेगा, और जब ऑपोजिट पे होंगे तो एंटी बनेगा। और तुम्हें पता है कि ऑपोजिट से हमारा मेजर प्रोडक्ट बनेगा जब हमारी रिपल्शन सबसे कम होंगी। तो एक ये बन गया, दूसरा हमारा ये बन गया, ठीक है। तो ये हमारा इन दोनों में कौन सा मेजर रहेगा, ये 28% है और ये हमारा 15% है। तो ये इस क्वेश्चन का मतलब था, ठीक है। तो बेसिकली ये दोनों पॉइंट को तुम अच्छे से नोट करो। अगर कॉन्जुगेशन हो तो फिर ये नहीं देखना है हमें कि कितने हाइड्रोजन हैं। अगर कॉन्जुगेशन नहीं है तो हमें चेक करना है कि कितने बीटा हाइड्रोजन हैं, जिसके अंदर ज्यादा बीटा हाइड्रोजन होंगे वहीं से मेजर प्रोडक्ट बनेगा, वहीं से मेजर प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। तो इस पॉइंट को नोट करके रखना। अब इसी के ऊपर अब हमने बात की थी साइक्लिक की, तो हमने बात कर ली। व्हाट अबाउट, सॉरी, ये ए साइक्लिक की हमने बात की है, ए साइक्लिक की, ठीक है। अब हम जब बात करेंगे ए साइक्लिक की, साइक्लिक की, तो ये हमारा साइक्लिक है। ए साइक्लिक की हम बात कर चुके हैं। अब हमें बात करनी है साइक्लिक के बारे में। तो साइक्लिक के केस में क्या इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इन केस ऑफ साइक्लिक हमें क्या चेक करना है, जैसे ए साइक्लिक में मैंने तुम्हें पॉइंट्स लिखवा दिए क्या क्या हैं। अब ए साइक्लिक के बारे में भी पॉइंट्स लिख लो। अगर ए साइक्लिक आ जाता है तो मेजर प्रोडक्ट तुम्हें कहां से बनाना है, ठीक है। तो in case of, in case of cyclic, in case of cyclic तुम्हें क्या देखना है। अब साइक्लिक में क्या होगा, रेस्ट्रिक्शंस होंगी, restrictions are imposed, restrictions are imposed by conformation of leaving group and Necessity to form transition state. अब जितना फ्री हमारा एसाइक्लिक सिस्टम होता है उतना फ्री हमारा साइक्लिक सिस्टम नहीं होता, क्योंकि वहां पे कन्फर्मेशनल कंस्ट्रेंट्स होते हैं, तो जिसकी वजह से हमें अकॉर्डिंगली यहां पर डिसाइड करना पड़ेगा। ठीक है, तो यहां पर सबसे मेन जो पॉसिबिलिटी, तो यहां पे हम बात कर रहे हैं साइक्लिक की। तो यहाँ पर in case of cyclic compounds, जैसे कि पहला एग्जांपल देखते हैं ये, तो इसमें हमें साइक्लोहेक्सेन दे रखी है, ये हमारा क्या है, लीविंग ग्रुप है। ठीक है, तो लीविंग ग्रुप यहाँ पे है और हमने इसको 435 डिग्री सी पे हीट किया हुआ है। तो यहाँ पे पहली बात तो हम देखेंगे कंफर्मेशन के हिसाब से सिन हाइड्रोजन कौन सा है, तो यहाँ पर इसके सिन ये वाला हाइड्रोजन होगा यहाँ पर। ठीक है, तो यहाँ से सिन हाइड्रोजन ये बनेगा, तो बेसिकली जो एलिमिनेशन होगी वो इस टाइप की एलिमिनेशन हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे जो एल्कीन बनेगा मेरा इस केस में, इस केस में जो मेरा एल्कीन बनेगा वो इस तरीके का बनेगा, वो कुछ इस टाइप का बन जाएगा। यहाँ पे डबल बॉन्ड और यहाँ C O two M E H. ठीक है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ इस टाइप का कुछ मेरा प्रोडक्ट यहाँ पर बन जाएगा, सी ओ टू एम ई, ये प्रोडक्ट बन गया। ठीक है, नेक्स्ट केस देखते हैं, अगला केस देखते हैं। इसमें क्या दे रखा है, ये ए है, ये बी है। तो बी में क्या हो रहा है यहाँ पर, बी में हमारे पास सी ओ जो ये लिविंग ग्रुप है ये, ये रहा। ठीक है, लिविंग ग्रुप ये रहा, इसके साथ अब ये ऊपर की तरफ है, ऊपर की तरफ है तो ये भी इसके सिन है, ये भी इसके सिन है, और ये वाला हाइड्रोजन भी इसके सिन है। ठीक है, तो दोनों ही सिन है, ये दोनों ही क्या है, सिन है। तो कहां से प्रोडक्ट बनेगा? अब यहां पर अगर साइक्लिक होता या एसाइक्लिक है, दोनों में ही एक ही केस लगाना है। अब कॉन्जुगेशन प्रेजेंट है, देखो अगर यहां से एल्कीन बनेगी तो यहां पे कॉन्जुगेशन बन सकती है। ठीक है, तो यहाँ हाइड्रोजन का केस ही नहीं देखना है। ठीक, कॉन्फर्मेशन देखो, कॉन्फर्मेशन के हिसाब से देखो, पहली बात कौन सिन कौन कौन से हैं, फिर उसके बाद देखो कि कॉन्जुगेशन कहाँ बन रही है। अगर कुछ भी नहीं है तो फिर लास्ट में तुम जंप कर सकते हो अल्फा हाइड्रो, बीटा हाइड्रोजन के ऊपर। ठीक है, तो यहाँ पर जब मैंने प्रोडक्ट बनाया इसका तो किस तरीके से बनेगा, ये मेरा क्या है, साइक्लोहेक्सेन है, इसके ऊपर हाइड्रोजन दिया है, यहाँ पर, यहाँ पर ओ सी ओ एम ई दिया हुआ है। अब मैं इसको ओपन करके नहीं लिख रहा, already we have discussed lot of, uh, conformations, तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट लिख दूंगा इसका answer C O two E T. ये क्या है, इधर आएगा और ये लीव कर जाएगा। ठीक, बीटा से अल्फा, बीटा से दोनों सिन हो रहे हैं, तो यहाँ से जो प्रोडक्ट बनेगा मेरा वो कुछ इस टाइप का बनेगा। यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे C double bond O E T. तो यहाँ पे क्या आ रही है मेरी, कॉन्जुगेशन आ रही है। ये क्या है, कॉन्जुगेशन। तो इन केस ऑफ कॉन्जुगेशन हमारा मेजर प्रोडक्ट वही बनता है जो जिसमें कॉन्जुगेशन हो। तो ये हमारा मेजर प्रोडक्ट बना है। तो काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, पूछा जा सकता है रीजनिंग में। ठीक है, CSIR में ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। ए और बी बनाकर दे देंगे और फिर उसके बाद चार स्टेटमेंट देंगे, तो करेक्ट स्टेटमेंट बताओ कौन सी होगी। ठीक है, तो इसके लिए तुम्हें इस फैक्ट का पता होना बहुत जरूरी था।
चलिए अब अगला बात करते हैं। क्वेश्चन हमें दे रखा है यहाँ पर, ये जेंथेट दिया हुआ है, तो काफी आसान है इसको करना। ये क्या है, जेंथेट दिया हुआ है, उसको हमने हीट किया है 200 डिग्री सेल्सियस पे। तो देखिए यहाँ पर ऊपर की तरफ है, ये ऊपर की तरफ है, ठीक। तो हाइड्रोजन कहाँ है ऊपर की तरफ, इधर तो है नहीं, इस कार्बन पे, इधर ही होंगे। तो एक हाइड्रोजन ऊपर है, एक नीचे होगा, तो यहाँ से एलिमिनेशन रिएक्शन हो जाएगी इसमें। काफी आसान था ये, ठीक है, इसमें कुछ नहीं करना है, काफी आसान क्वेश्चन है। तो यहाँ से जो भी हमारा प्रोडक्ट बनेगा, बस एक एल्कीन आ जाएगा, बाकी पूरा एज इट इज बना देना। यहाँ पर ये डबल बॉन्ड, ये मिथाइल, और यहाँ जो भी गिवन है उसको एज इट इज शो कर दो, C O two E T M E H H. तो देखो ये प्रोडक्ट बन गया, बिना कुछ करे हमने प्रोडक्ट, प्रोडक्ट को लिख दिया। बस हमें इतना पता होना चाहिए कि पायरो, जो Pyrolytic Syn Elimination है उसमें कौन-कौन से ग्रुप्स को हम एलिमिनेट करते हैं, कौन-कौन से ग्रुप्स एलिमिनेट हो सकते हैं हाई टेम्परेचर पे। तो जेंथेट है, कार्बोक्सिलेट एस्टर है, एनऑक्साइड्स हैं, और उसके बाद हम जो भी हैं डिस्कस कर रहे हैं अभी, ठीक है, सिलेनॉक्साइड, सल्फॉक्साइड्स। अब अगला जो क्वेश्चन है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको बड़े ध्यान से समझना है। इसके अंदर हमारी जनरल organic chemistry का यूज किया गया है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पे हमारे पास दो कार्बोनिल ग्रुप दे रखे हैं, एक तरफ एस्टर है, एक तरफ कीटोन है, और साथ में हमें यहाँ पर दिया हुआ है T S O H, tosyl hydroxide. Basically ये क्या है, एसिड की तरह काम करता है, एसिड की तरह बिहेव करता है। और ये क्या है, इथिलीन ग्लाइकोल। तो ये जो पहला रिएजेंट दे रखा है इसको हम यूज करते हैं प्रोटेक्शन ऑफ कार्बोनिल में। अगर हमें किसी कार्बोनिल को प्रोटेक्ट करना हो किसी दूसरे किसी रिएजेंट से, तो वहां पे हम इसको डाल देते हैं और ये उसको प्रोटेक्ट कर देता है। दूसरा क्या है, बेस डाला हुआ है। तीसरे में हमारा सल्फर सल्फर बॉन्ड बनाते हैं, ये हमारे कंपाउंड है, जैसे ऑक्सीजन ऑक्सीजन पेरोक्साइड बनते हैं वैसे सल्फर सल्फर के कंपाउंड्स भी बनते हैं, तो ये दिया हुआ है। उसके बाद एच थ्री ओ प्लस, तो पहले ए बनाते हैं फिर बी बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर, अ, हमारा लोन पेयर जो होगा, लोन पेयर जो होगा वो कहाँ अटैक करेगा। तो बेसिकली यहाँ पर इसका ऑक्सीजन का लोन पेयर कहाँ अटैक करेगा, यहाँ पे अटैक करेगा पहले या यहाँ पे अटैक करेगा। तो देखो इस केस में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है कंपेरेबल टू यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम है। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे ओ एम ई लगा हुआ है, तो बेसिकली तुम्हें पता है एस्टर्स में रेजोनेंस होगा, तो यहाँ पर इस लोन पेयर की वजह से इसका जो नेचर है वो थोड़ा सा इलेक्ट्रॉन रिच है एज कंपेयर टू कीटोन, ठीक है। तो कीटोन्स के ऊपर अगर हम कोई भी न्यूक्लियोफाइल का एडिशन करते हैं तो वो ज्यादा इजीली होता है एज कंपेयर टू एस्टर्स। तो यहाँ पर मेरा जो लोन पेयर है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है कि कहाँ से आप शुरू करोगे इसको। तो जो मेरा लोन पेयर है ऑक्सीजन का वो कहाँ अटैक करेगा, तो ये जो लोन पेयर है ये जाएगा और सीधा यहाँ अटैक करेगा और इसको ओपन कर देगा। ठीक, तो देखिए अगला स्टेप अब होगा क्या, ये O माइनस बना, यहाँ से ऑक्सीजन, ऑक्सीजन और यहाँ पर कार्बन भी है बीच में, तो कार्बन को भी इंसर्ट करना ना भूलना। यहाँ पे कार्बन, कार्बन, OH, ये सी एच टू है दोनों। ठीक है, तो इथिलीन ग्लाइकोल मैंने बस यहाँ पे सिंपल सी बात बनाई है। अब एसिड की प्रेजेंस तो ऑलरेडी है ही, तो जैसे ही अटैक करेगा यहाँ पे क्या आ जाएगा, H लग जाएगा, यहाँ पे H लग जाएगा। नेक्स्ट में क्या होगा, एज इट इज इसको ड्रॉ कर लेते हैं, double bond O, O M E. ठीक है, अब H प्लस की प्रेजेंस है तो यहाँ पे ये जो लोन पेयर है ये क्या करेगा, प्रोटोनेट हो जाएगा, प्रोटोनेट हो जाएगा और ये क्या बन जाएगा, ओ एच टू प्लस बन जाएगा। जैसे ये ओ एच टू प्लस बनेगा, ये वाला लोन पेयर मेरा आकर के इस पे अटैक कर देगा। तो ये आपने पढ़ा होगा जब एसिटल्स पढ़े होंगे, कीटल्स पढ़े होंगे, तो ये वहां पे हम डिस्कस करते हैं। ठीक, तो मैंने बेसिकली यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर दिया मैकेनिज्म। तो यहाँ पे क्या बना मेरा, एक ऐसा कंपाउंड बन गया जिसने यहाँ पे इसको प्रोटेक्ट कर लिया। ये देखो ओ एम ई, तो यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ की प्रोटेक्शन हो गई। इसको मैं इजीली डी प्रोटेक्ट कर सकता हूँ एसिड की प्रेजेंस में। तो ये ग्रुप क्या हो गया मेरा, यहाँ पे C double bond O protect हो गया। अब इसके ऊपर नॉर्मल एसिड बेस कोई रिएक्शन नहीं होगी या कोई न्यूक्लियोफाइल आकर के अटैक नहीं करेगा। ठीक है, तो बेसिकली नेक्स्ट स्टेप में मैंने क्या डाला है, नेक्स्ट स्टेप में मैंने बेस डाला है L I N R two minus. तो ये क्या करेगा, एसिडिक प्रोटॉन निकालेगा, जाएगा यहाँ पर एनायन बनाएगा। जैसे ही यहाँ पे एनायन बना, अब जो नेक्स्ट स्टेप में मैंने डाला हुआ है M E S S M E, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत पूछे जा चुके हैं csir में और गेट में दोनों में ही। तो ये यहाँ अटैक करेगा, ये निकल जाएगा। तो मैंने क्या किया, C double bond O O M E, और यहाँ पे मैंने इंट्रोड्यूस कर दिया एस एम ई। अब नेक्स्ट लास्ट जो फोर्थ स्टेप है उसमें क्या किया हुआ है, एच थ्री ओ प्लस डाला हुआ है। तो मैंने बोला था एसिड की प्रेजेंस में ये क्या हो जाएगा, डी प्रोटेक्ट हो जाएगा, डी प्रोटेक्ट हो जाएगा in the presence of, in the presence of acid. ठीक है, तो एसिड की प्रेजेंस में ये डी प्रोटेक्ट हो जाएगा। तो चलिए इसको डी प्रोटेक्ट करके प्रोडक्ट बनाते हैं इसका। ये बना मेरा डबल बॉन्ड ओ और बीच में जितने भी कार्बन हैं S M E double bond O O M E. तो ये मेरा क्या बन गया, ए बन गया। यहाँ पे जो मैं ए की बात कर रहा था, ये ए मेरा क्या बन गया, ये बन गया, ये बन गया मेरा ए। ठीक है, अब बी में हमें क्या रिएजेंट डालना है, सोडियम परायोडेट दिया हुआ है। तो देखो जब भी मैं सल्फर के कंपाउंड्स की रिएक्शन करवाता हूं, ठीक है, सोडियम परऑक्साइड के साथ, सोडियम परायोडाइड के साथ, तो ये क्या बना देगा मेरा, सल्फॉक्साइड बना देता है इस तरीके से। तो ये सल्फॉक्साइड बना देता है। और उसके बाद जो सेकंड स्टेप है उसमें 110 डिग्री सी दे रखा है और पी एच एम ई कुछ नहीं है, टोलुइन दिया हुआ है, तो ये क्या है, सॉल्वेंट है रिएक्शन का। तो यहाँ पर हमने क्या डाला, इस पे सोडियम परायोडेट डाला। तो जब मैंने इसके ऊपर N A I O four डाला तो यहाँ पे पहले कार्बन गिन लो कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः, मैं बीच में लिख देता हूँ सीधा इसको सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर सी एच टू सिक्स हैं, फिर उसके बाद एस ओ माइनस और double bond O O M E, इस तरीके से मेरा सल्फॉक्साइड बन गया। अब सल्फॉक्साइड क्या करेगा, सल्फॉक्साइड क्या करेगा, सिंपल सी बात है, एलिमिनेशन करेगा, क्योंकि मैंने क्या कर रखा है, हीट कर रखा है 110 डिग्री पे इस कंपाउंड को। तो इसका जो अगला स्टेप है उसमें इसको 110 पे हीट किया हुआ है, तो इसको थोड़ा यूं लिख लो, C H two C H two five और यहाँ पर डबल बॉन्ड होगा ऐसे, ठीक है। तो ये जो सल्फॉक्साइड है ये क्या करेगा, ओ माइनस यहाँ से एक एच को उठा करके एलिमिनेशन कर लेगा। ये देखो यहाँ से ये इस तरीके से, इस तरीके से ये निकल जाएगा, ठीक। तो ये मेरा कंपाउंड बन गया। जो फाइनल प्रोडक्ट बना मेरा, तो वो फाइनल प्रोडक्ट मैं इसको ओपन करके लिख देता हूँ। फाइनल प्रोडक्ट जो मेरा बनेगा वो बन जाएगा डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पर यहाँ double bond, double bond O, O M E. बीच में कितने कार्बन है वो एक बार काउंट कर लेना, ठीक है। तो ये मेरा फाइनल प्रोडक्ट बन गया, ठीक है। इसको मैंने बोला बी। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो बेसिकली किया क्या, सबसे पहले क्या है, प्रोटेक्ट कर दिया कार्बोनिल को, ठीक। अब कहोगे कि सर इसने प्रोटेक्ट इसको क्यों नहीं किया एस्टर को, तो बेसिकली तुम्हें पता है एस्टर के ऊपर न्यूक्लियोफिलिक एडिशन लीस्ट होती है एज कंपेयर टू कीटोन्स, तो कीटोन के ऊपर पहले जाएगा। फिर उसके बाद मैंने रिएक्ट करवाया बेस के साथ, बेस के साथ रिएक्ट करके एनायन बनाया, एनायन बनाने के बाद यहाँ पे इसका अटैक हुआ। फिर उसके बाद हमारा क्या बना, डीप्रोटेक्शन हुआ। डीप्रोटेक्शन होने के बाद सोडियम परोडाइट, परायोडाइट का रिएक्शन करवाने से क्या हुआ, सल्फॉक्साइड आयन बन गया। सल्फॉक्साइड को फिर मैंने हीट किया 110 डिग्री पे, और पी एच एम ई क्या है मेरा सॉल्वेंट है टॉल्विन, तो मेरा ये फाइनल प्रोडक्ट इसका बन के तैयार हो गया, ठीक है। तो this reaction is very important, और इसमें कंसेप्ट को अच्छे से अगर समझ लोगे तो किसी भी क्वेश्चन में लगा सकते हो इजीली, ठीक है।
अब हम आते हैं अपनी नेक्स्ट रिएक्शन पे। नेक्स्ट रिएक्शन पे इसमें भी हमें प्रोडक्ट बताने हैं, ए और बी क्या है। तो पहले ए देखते हैं। यहाँ पे हमें क्या दे रखा है, ये कंपाउंड दिया है, इसके ऊपर हमने डाला है गिलमेंस रिएजेंट CuLI। ये क्या है, गिलमेंस रिएजेंट है। तो जब गिलमेंस रिएजेंट की रिएक्शन करवाई तो क्या होगा, माइनस जाकर के अटैक करेगा यहाँ पर, इसको इधर और इसको इधर मूव करवाएगा। तो जो मेरा कंपाउंड बना O माइनस एल आई, यहाँ पर फिनाइल ने मान लिया ऊपर से अटैक किया है, अबव द प्लेन वाले उससे अटैक किया है, और यहाँ पर डबल बॉन्ड रहेगा, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में सेकंड पॉइंट में क्या दिया है इसको, P H S E B R. तो ध्यान देना यहाँ पर ये जो O माइनस कम बैक करेगा तो ये जाकर के इस पे अटैक करेगा। एक एक एरो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जब कम बैक किया, यहाँ से इसने जाकर के उस पर अटैक किया, तो जो मेरा प्रोडक्ट बनेगा वो कैसे बनेगा, stereo chemistry is more important यहाँ पे। तो यहाँ पर क्या बना मेरा, फिनाइल और एस ई पी एच। तो ये क्या किया आपका हो गया। तो देखो जब भी हमारा अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड सिस्टम हो और वहां पर हमें उस डबल बॉन्ड पे एडिशन करनी हो तो वो हमेशा एंटी होती है। पहली बार मेरा फिनाइल क्या था, ऊपर आया या नीचे लगा दो, ठीक है, वाइस वर्सा, ऊपर लगाया तो जो दूसरा ग्रुप आएगा वो क्या जाएगा, नीचे जाएगा। तो इस चीज का खास ध्यान रखना है। तो ये मेरा बन गया ए, ये मेरा ए बन गया। अब देखो सेकंड में क्या दिया हुआ है, सिलेनियम का अगर हमें सिलेनियम ऑक्साइड बनाना हो तो रिएजेंट याद रखना क्या, एच टू ओ टू से बना सकते हैं, सोडियम परायोडेट से बना सकते हैं। ये जो सारे रिएजेंट हैं, M C P B A, H two O two, sodium periodate, इन सबसे क्या होता है, ऑक्साइड्स बन जाते हैं, सिलेनियम सल्फॉक्साइड्स। तो यहाँ पे जब मैंने डाला एच टू ओ टू, जब मैंने डाला एच टू ओ टू तो मेरा सिलेनियम का ऑक्साइड बन जाएगा। तो सिलेनियम का यहाँ पर ऑक्साइड बन जाएगा S E O minus phenyl और यहाँ पर फिनाइल। अब यहाँ पे इसको हीट किया हुआ है, ठीक है, हीट किया इसको, तो देखो यहाँ पर हाइड्रोजन नीचे की तरफ होगा, हाइड्रोजन नीचे की तरफ होगा। तो देखो ये सिलेनियम और हाइड्रोजन दोनों सिन है और ये Syn Elimination है हमेशा, तो ये इधर जाएगा, ये इधर जाएगा और ये इधर जाएगा, ठीक है, ये प्लस है इस पे तो ये इधर जाएगा और इसने जो प्रोडक्ट बनाया वो कुछ इस तरीके से बना दिया।
Phenyl double bond O B. तो देखो डिफरेंस क्या है रिएक्टेंट और प्रोडक्ट में। रिएक्टेंट में बस एक पोजीशन पे मैंने फिनाइल लगा दिया और वो मेरा फाइनल प्रोडक्ट बन गया, ठीक है। तो ये चार नंबर का क्वेश्चन बनता है CSIR में, और गेट में दो नंबर का ही पूछा जाता है। तो बेसिकली ऐसा क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है, एक बार नहीं दो बार पूछा जा चुका है, ठीक है। और दो बार मैं सिर्फ रिसेंट बता रहा हूँ, रिसेंट तीन चार साल के अगर तुम पेपर उठाओगे एनालिसिस करोगे तो दो बार पूछा जा चुका है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है ऐसी रिएक्शन, तो इसको तुम्हें ध्यान से देखना है। और CSIR में तो पूछते ही रहता है। चलिए, क्योंकि साल में दो बार पेपर होता है तो दोनों बार में कभी ना कभी एक बार में पूछ लेता है ये जरूर। अब ये जो क्वेश्चन है, ठीक है, इसको आप खुद ट्राई करके देखें, ठीक है, सेम कंसेप्ट है। मैं एक बार थोड़ा सा यहाँ पे बता देता हूँ क्या क्या करना है, बाकी खुद से प्रोडक्ट बना करके और कमेंट करके मुझे बताएँ कि क्या प्रोडक्ट बन रहा है, ठीक है। बाकी नेक्स्ट क्लास में इसको मैं डिस्कस कर लूंगा। तो यहाँ पे एलडीए दिया हुआ है, एलडीए क्या है, बेस है, एलडीए क्या है, बेस है, प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्शन करेगा। जैसे ही प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट होगा, जहां भी एनायन बनेगा वो आपको डिसाइड करना है कहाँ बनेगा, जहां भी एनायन बनेगा वहां से वो आकर के यहाँ अटैक कर देगा, इसको निकाल देगा, ठीक है। फिर उसके बाद सिलेनियम कंपाउंड में दे रखा है, एच टू ओ टू दे दिया, और फिर सिलेनियम एच टू ओ टू देने के बाद यहाँ पर कोई ए बनेगा, फिर उसके बाद जब मैं उसकी हीटिंग करूंगा तो बी मेरा फाइनल प्रोडक्ट बन जाएगा। तो आपको बी बताना है कि ये बी क्या बनेगा, ठीक है, ये आपके लिए होमवर्क है, तो इसको करके आना। <clears throat> सॉरी। चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और बहुत इंटरेस्टिंग भी है। यहाँ पे स्टीरियोकेमिकल एस्पेक्ट बहुत ज्यादा लगाया गया है, तो इसमें पूरा आपको कंसेप्ट एकदम खुल जाएगा यहाँ पे कि जब हमारी दो five member six member ring fused होती हैं तो स्टीरियोकेमिस्ट्री का क्या रोल होता है यहाँ पे, ठीक है। तो ध्यान से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखो, सबसे पहले जब हमारी रिंग फ्यूज रहती हैं, फाइव मेंबर्ड और सिक्स मेंबर्ड रिंग फ्यूज होती हैं, तो वो एक बुक सिस्टम बनाती हैं, open book system. Open book system, book तो सबने देखी होगी, खोल के देखो तो ओपन बुक सिस्टम। तो ये open book system type type की इनकी स्टीरियोकेमिस्ट्री होती है, ठीक है। तो कैसे मैं इसको बनाऊंगा, अगर मान लो मैं इसको एक्चुअल में विजुअलाइज करूं कि ये मॉलिक्यूल कैसा होगा, तो ये मॉलिक्यूल देखो ऐसा होगा हमारा, ये मॉलिक्यूल हमारा कुछ ऐसा है, यहाँ पर ये और इधर सिक्स मेंबर बना लो ऐसे, ठीक है। और जो हाइड्रोजन है वो कहाँ होंगे, ये ये आगे वाला हाइड्रोजन दिखा देता हूँ नीचे की तरफ है, और ये मैं पीछे वाला दिखा देता हूँ डॉटेड डॉटेड और फिर ऐसे, तो एक चीज क्लियर हो रही है यहाँ पे, ऐसे देखो ये वाला क्या है मेरा पीछे का हिस्सा है और ये क्या है आगे का हिस्सा है। तो आगे का हिस्सा क्या है, एक कॉन्केव फेस बन रहा है कुछ इस तरीके से। तो आगे का उस हिस्सा बुक खोल के देखो तो जब बुक पढ़ रहे होते हो तो आगे का हिस्सा क्या होता है उसका कॉन्केव होता है, पीछे का हिस्सा क्या होता है कॉन्वेक्स होता है, ठीक है। तो देखो हाइड्रोजन क्या है मेरे यहाँ पर, ये जो जहां पे हाइड्रोजन है इस फेस को मैं बोलूंगा कॉन्वेक्स और ये क्या है कॉन्केव, कॉन्केव फेस। तो दो तरह के फेस बन रहे हैं, कॉन्केव फेस, कॉन्वेक्स फेस। अब एक बात बताओ, जब भी कोई रिएजेंट आएगा, जब भी कोई अटैक करने न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल जब भी आएगा तो वो कहां से आना पसंद करेगा? वो पसंद करेगा कि मैं कॉन्वेक्स फेस से आऊं। क्यों? क्योंकि कॉन्वेक्स फेस पे रिपल्शंस बहुत कम है as compare to concave face. क्यों? क्योंकि कॉन्केव फेस पे देखो ये सारे कार्बन क्या हैं ऊपर की तरफ है और इनकी विसिनिटी में जब कोई ग्रुप आएगा तो ऑब्वियस सी बात है उसको हिंड्रेंस बहुत सारी लगेगी और वहां पे वो आना नहीं चाहेगा। इसी कंसेप्ट को यहां पर हम यूज करने वाले हैं, ठीक है, ओपन बुक सिस्टम को। तो ध्यान से देखना, तो ये दो क्वेश्चन हैं ऊपर और नीचे, दोनों ही क्वेश्चन बड़े ही जबरदस्त हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन को देखो पहले, ए जो मैंने लिखा है यहाँ पर, ए को देखिए, ए में क्या है, कुछ इस तरीके से दो रिंग फ्यूज्ड करके दे रखी हैं, हाइड्रोजन नीचे की तरफ है, नीचे की तरफ है, तो नीचे की तरफ क्या है मेरा, सिर्फ दो हाइड्रोजन है और बाकी पूरी बुक ऊपर की तरफ खुली हुई है दोनों की, ठीक है। तो ये मेरा ऊपर की तरफ क्या है, इसका कॉन्केव फेस है, नीचे की तरफ कॉन्वेक्स फेस है। तो मैंने इसके ऊपर डाला एलडीए, एलडीए। अब एलडीए क्या है, बेस है, इसका काम क्या है, प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट करना। तो यहाँ से क्या करेगा ये एलडीए, यहाँ से इसका प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट करके ले लेगा। तो मैं इसको ओपन करके नहीं लिखा एलडीए को, लिख लेना एन माइनस है, एन माइनस अटैक करता है एज ए बेस। तो यहाँ से मेरा क्या बना, माइनस बन गया यहाँ पर, ठीक है, माइनस बन गया। अब ये माइनस ऐसे नहीं बना है, ये इसको तुम इनोलेट की फॉर्म में बनाओ, इनोलेट की फॉर्म में बनाओ। जब ये आएगा यहाँ पर अटैक करने, ये इस पे जब अटैक करने आएगा तो ये क्या बनेगा, इनोलेट बनेगा। तो यहाँ पे भी इनोलेट बना दो, यहाँ पे भी इनोलेट बना दो, क्योंकि फिर ज्यादा अच्छे से समझ पाओगे। ओ माइनस एल आई, ये बन गया। अब यहां पर जो मेरा फेस है वो मेरा फेस क्या है, ये मेरा नीचे वाला क्या है, कॉन्केव फेस है, ऊपर वाला कॉन्वेक्स है। तो यहां पे अब मैंने डाला पी एच S C S C P H, ठीक है। यहाँ से जब ये मेरा आएगा और इस पे अटैक करेगा, इधर से जाएगा, इस पे अटैक करेगा और ये यहाँ से निकलेगा ऐसे। तो एक चीज का ध्यान दो कि ये जो एस सी पी एच आएगा ये ऊपर आएगा या नीचे आएगा। अब हमें पता है ऊपर वाला फेस तो कॉन्केव फेस है, नीचे वाला कॉन्वेक्स फेस है। कॉन्वेक्स फेस पे लेस हिंड्रेंस है, तो लेस हिंड्रेंस के पास जाकर के ये ग्रुप लगना चाहेगा। तो जिस तरफ हाइड्रोजन जाएँगे उसी तरफ इसकी स्टीरियोकेमिस्ट्री बनेगी, जिस तरफ हाइड्रोजन जाएँगे उसी तरफ इसकी स्टीरियोकेमिस्ट्री बन जाएगी। तो ये देखो यहाँ पर एस सी पी एच मेरा नीचे बन गया, हाइड्रोजन हाइड्रोजन। अब फिर से मैंने इसके ऊपर एलडीए डाला, फिर से मैंने इसके ऊपर एलडीए डाला, एलडीए फिर से क्या करेगा, इनोलेट बना देगा इसका। तो जब इनोलेट बनाया इसका तो क्या बना यहाँ से, ये बन गया O O minus L I, ये डबल बॉन्ड, और ये अब प्लेन में आ गया क्योंकि डबल बॉन्ड आ गया ना, तो ये प्लेन में आ गया। अब फिर से इसके ऊपर मैंने क्या डाला है, एम ई आई, मिथाइल आयोडाइड। अगला स्टेप मिथाइल आयोडाइड। तो देखो होगा क्या, ये इधर आएगा और मिथाइल आयोडाइड पे ये जाकर के ऐसे अटैक करेगा, करेगा कि नहीं करेगा। अब मिथाइल कहाँ जाएगा, हमें पता है नीचे की तरफ क्या है, नीचे की तरफ क्या है, कॉन्केव फेस है, और जो आने वाला ग्रुप होगा वो कॉन्वेक्स फेस को, नीचे की तरफ कॉन्वेक्स है सॉरी, और आने वाला जो ग्रुप होगा वो क्या चाहेगा कि मैं कॉन्वेक्स फेस पे जाऊँ। तो बहुत बढ़िया, तो आने वाला मिथाइल भी क्या करेगा, कॉन्वेक्स फेस पे चला जाएगा यहाँ से, तो वो सीधा कॉन्वेक्स फेस पर जाएगा और यहाँ डबल बॉन्ड बन जाएगा इधर। अब मेरा जब वो नीचे वाला नीचे चला जाएगा मिथाइल, तो एस सी पी एच ऊपर रह जाएगा, एस सी पी एच ऊपर रह जाएगा, इधर एच इधर एच, ठीक है। तो ये मेरा बन गया प्रोडक्ट। तो ये मेरा क्या बन गया, ए बन गया, ये ए बन गया। अब मैंने इसको क्या किया, एच टू ओ टू डाला इस पे। जब मैं एच टू ओ टू डालूँगा तो सिलेनियम है, सिलेनियम का क्या बन जाएगा, ऑक्साइड बन जाएगा, सिलेनियम का ऑक्साइड बन जाएगा यहाँ से। तो देखो यहाँ पे बड़े ध्यान से सिलेनियम का ऑक्साइड बना, तो यहाँ पे double bond O S E O minus, S E O minus P H, और यहाँ से कार्बन हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन, ठीक है, और यहाँ पे हाइड्रोजन हाइड्रोजन। अब एक बात बताओ, Syn Elimination होती है हमेशा जब भी सिलिन ऑक्साइड होता है, तो Syn Elimination के लिए ये हाइड्रोजन सिन तो नहीं है, एस के ऑपोजिट है, और जो सिन वाला है वो क्या है, दो बीटा है, देखो एक अल्फा एक बीटा और ये बीटा, दो बीटा है, तो कौन सा बीटा इसके अंदर सिन है, तो ये वाला बीटा इसके अंदर सिन है। तो यहाँ पर हमारा जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये बन जाएगा। तो यहाँ पे बेसिकली मेरा जो प्रोडक्ट है वो ये बन गया। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो ये मेरा बी जो कंपाउंड मैंने पूछा है वो बन गया। वेरी इंटरेस्टिंग, क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन में पहले एलडीए डाल के मिथाइल आयोडाइड डलवाया है, उसके बाद एससीपीएच डाला हुआ है। तो इसमें क्या होगा देखो, अब इसको हम समझ चुके हैं तो सेकंड वाला करना बहुत ही आसान हो जाएगा हमारे लिए। ये क्या है, सेम ओपन बुक सिस्टम है, ओपन बुक सिस्टम है, यहाँ हाइड्रोजन है, यहाँ भी हाइड्रोजन है। इसके ऊपर मैंने डाला एलडीए, तो एलडीए क्या करेगा, इसका इनोलेट बनाएगा, और इनोलेट बना करके दूसरा इसके साथ मैंने डाला मिथाइल आयोडाइड। तो तुम्हें पता है इनोलेट बनेगा, इनोलेट बनने के बाद मिथाइल आयोडाइड मेरा अटैक कर देगा और जाएगा नीचे की तरफ, क्योंकि नीचे की तरफ कौन सा फेस है, कॉन्वेक्स फेस है। तो यहाँ पे मेरा मिथाइल आ गया। फिर उसके बाद सेकंड स्टेप में मैंने क्या डाला, थर्ड पे मैंने डाला एलडीए फिर से, और फिर से मैंने उसके ऊपर डाल दिया P H S C S E P H, ठीक है। तो बेसिकली तुम्हें पता अब ये S C P H attach होगा तो एलडीए क्या करेगा, मिथाइल को प्लेन में लेकर के आएगा। जैसे यहाँ से एलडीए अटैक करेगा तो ये मिथाइल प्लेन में आ जाएगा, और फिर से एस सी पी एच जब आएगा तो वो कौन से फेस पे आएगा, वो एस सी पी एच तुम्हारा कॉन्वेक्स कॉन्केव फेस में आ जाएगा, कॉन्वेक्स फेस में आ जाएगा, क्योंकि मिथाइल जब तुम्हारा प्लेन में आएगा तो एस सी पी एच नीचे चला जाएगा और मिथाइल तुम्हारा ऊपर आ जाएगा। यहाँ एच है, यहाँ एच है, क्लियर है। अब देखो आगे यहाँ पर, अब यहाँ पर मैंने एच टू ओ टू डाला फिर से इसके ऊपर, तो ये मेरा ए डैश बन गया। इसके ऊपर मैंने एच टू ओ टू डाला, जब मैंने इस पे एच टू ओ टू डाला तो जो मेरा कंपाउंड बनेगा वो कंपाउंड मेरा कुछ इस टाइप का बनेगा, सिलेनॉक्साइड बन जाएगा इसका, O minus P H H और यहाँ पर मिथाइल। तो यहाँ पे जब मैंने इसको हीट किया तो ध्यान देना यहाँ पे O minus है, तो ये इजीली यहाँ से इसके साथ ट्रांजिशन स्टेट बना करके प्रोडक्ट बना लेगा। तो यहाँ से जो मेरा प्रोडक्ट बना वो ये बना। This is very very interesting question. दोनों केस में अलग-अलग प्रोडक्ट बन रहे हैं। ये मेरा क्या है, बी डैश है, ये बी डैश था और ये मेरा बी था। तो देखो दोनों प्रोडक्ट में क्या फर्क है, ठीक है। तो दोनों क्वेश्चन एक साथ पूछे जा सकते हैं पेपर में, और पूछा भी गया है इसमें से एक बार, ठीक। तो कभी भी किसी भी एग्जाम में थोड़ा बहुत इधर उधर करके क्वेश्चन पूछ सकता है, तो कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, that is, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देखो हमें सिलेनियम दे रखा है, सिलेनियम दे रखा है, साथ में OH दे रखा है, SOCl2 दे रखा है। तो जनरल ऑर्गेनिक में पढ़ते हैं जहां पे भी ROH होता है वहां पे हमारा SOCl2 क्या करता है, रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन से Cl लगा देता है SNI के तहत, ठीक है। तो वो सब्स्टिट्यूशन में डिस्कस करेंगे, यहाँ पे अगर किसी को नहीं पता है तो वो बस यहाँ पर इस कंसेप्ट को याद रख सकता है। जैसे मैं आऊंगा सब्स्टिट्यूशन पे तो वो भी हम डिस्कस कर लेंगे। तो यहाँ से मेरा क्या बना, SCPH, यहाँ से बना मेरा C5H11, और ये OH, OH को मैं हटा करके सीधा लिख देता हूँ यहाँ पे SOCl2 अगर मैंने डाला, अगर मैंने इस पे SOCl2 डाला, SOCl2 डाला तो ये इसकी जगह पे Cl आ जाएगा डायरेक्ट रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से, H C seven H fifteen, ठीक है। उसके बाद सिलेन ऑक्साइड ऑक्सीजन फैमिली से ये तो लोन पेयर तो जरूर होगा, तो ये इधर जाएगा, इसको निकाल देगा। तो ये मेरा क्या बना यहाँ से सी फाइव एच इलेवन, यहाँ से सी सेवन एच फिफ्टीन और यहाँ से एच, ठीक है। नीचे वाला वो ग्रुप निकल जाएगा हमारा। तो यहाँ से सिलेन ऑक्साइड ने जब इस पे अटैक किया, अब जब ये सिलेन ऑक्साइड अटैक करेगा तो ये ऑटोमेटिकली नीचे चला जाएगा, ध्यान देना, ये ऑटोमेटिकली नीचे चला जाएगा, यहाँ पे एच आ जाएगा, ये सिलेन ऑक्साइड है और यहाँ फिनाइल आ गया और इस पे प्लस चार्ज आ गया। अब जब मैं इसको क्या करूंगा, हीट करूंगा नेक्स्ट स्टेप में, तो मेरा सिलेन ऑक्साइड इस तरीके से निकल जाएगा और जो मेरा प्रोडक्ट बनेगा वो ये बन जाएगा C five H eleven double bond C seven H eleven. Stereochemistry ध्यान रखना, ये दोनों ग्रुप क्या हैं, एंटी हैं, ठीक है। तो ये मेरी एल्कीन बन गई। तो बस यहीं तक था हमारा अबाउट Pyrolytic Syn Elimination. तो Pyrolytic Syn Elimination के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे दिए हुए थे और जो कंसेप्ट थे वो हमने डिस्कस कर लिए, ठीक है। तो आई थिंक, uh, इतना, इतने एग्जाम्पल्स एनफ हैं इस टॉपिक के ऊपर, और इन्हीं एग्जाम्पल्स को आप रिवाइज करके अगर जाएंगे तो एग्जाम में जरूर यहाँ से इस कंसेप्ट से कुछ ना कुछ क्वेश्चंस आपको जरूर मिलेंगे, एक दो क्वेश्चन जरूर मिलेंगे। अगर इतना हो जाता है तो लेक्चर का जो मोटिव है वो भी पूरा हो जाता है, ठीक है। तो चलिए अब हम, अ, इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे about the fragmentation reactions, fragmentation reactions और उनकी क्या इंपॉर्टेंस, एग्जाम में कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। Okay then, all the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।